सो, ये हमारे Push/Pull लेग सीरीज का लास्ट एपिसोड है जिसमें कि मैं आप लोगों के साथ अपने पूरे लेग स्प्लिट के रूटीन को शेयर करूंगा। So first ten to fifteen minutes हम अपने Quads, हैमस्ट्रिंग और एडक्टर को अच्छे से वार्म अप करेंगे सो that हम लोग कोई भी इंजरी को अवॉइड कर सके। तो मैं मेन एक्सरसाइज को शुरू करने से पहले अपने लेग के लिए कोई भी एक आइसोलेशन एक्सरसाइज को परफॉर्म करता हूँ सो that मेरे लेग में अच्छे से ब्लड फ्लो हो जाए और उसके बाद मैं कोई भी हैवी कंपाउंड एक्सरसाइज को अच्छे से परफॉर्म कर पाऊँ। So let's started with our first exercise squat. So ये एक्सरसाइज आपके ओवरऑल लेग डेवलपमेंट के लिए बेस्ट एक्सरसाइज है और इसके हम टोटल चार सेट्स करेंगे और इनिशियल के दो सेट्स हम वार्म अप सेट्स रखेंगे और बाद के दो सेट्स हम वर्किंग सेट्स रखेंगे और वर्किंग सेट्स में हम हैवी जाने का कोशिश करेंगे। सो, बहुत लोग इस एक्सरसाइज को एक हाफ रेंज ऑफ मोशन के साथ परफॉर्म करते हैं जो कि आपको नहीं करना है। इस एक्सरसाइज को एक फुल रेंज ऑफ मोशन के साथ परफॉर्म करना है क्योंकि ये एक कंपाउंड एक्सरसाइज है, इसीलिए ये एक्सरसाइज एक टाइम में तीन मेजर मसल्स को टारगेट करता है, क्वाड, हैमस्ट्रिंग और ग्लूट्स को। सेकेंड एक्सरसाइज लेग प्रेस, और इस एक्सरसाइज को करते वक्त आप अपने चेस्ट को अप कीजिए और आप अपने स्पाइन में एक हल्का सा आर्क क्रिएट कीजिए। और इस एक्सरसाइज को करते वक्त बहुत लोग एक कॉमन मिस्टेक करते हैं, वो अपने रेंज ऑफ मोशन को रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं जिसके चलते उनके क्वाड और हैमस्ट्रिंग में अच्छे से एक्टिवेशन नहीं आ पाता है। बट आपको ये गलती नहीं करना है, इस एक्सरसाइज में आपको अपने रेंज ऑफ मोशन को फुल रखना है। और इस एक्सरसाइज में आप ईगो लिफ्टिंग करने की जगह अपने रेंज ऑफ मोशन को कंप्लीट रखते हो और अपने निगेटिव को कंट्रोल वे में परफॉर्म करते हो, तब आपके लेग का डेवलपमेंट बहुत ही फास्ट हो जाएगा। और लेग प्रेस आपके क्वाड और हैमस्ट्रिंग दोनों को टारगेट कर सकता है अगर आप अपने लेग के पोजिशन को चेंज करके इसको परफॉर्म करते हो तब। Now moving to our third exercise hack squat. इस एक्सरसाइज को आप स्मिथ मशीन से भी परफॉर्म कर सकते हो और या फिर हैक स्क्वाट मशीन से भी परफॉर्म कर सकते हो। मैं पर्सनली इसको हैक स्क्वाट मशीन से परफॉर्म करता हूं क्योंकि इससे मुझे ज़्यादा स्टेबिलिटी मिलता है, जिसके चलते मैं एक अच्छे माइंड मसल्स कनेक्शन के साथ इस एक्सरसाइज को परफॉर्म कर सकता हूं। और ये एक्सरसाइज आपके ग्लूट और हैमस्ट्रिंग दोनों को टारगेट करता है। सो, इस एक्सरसाइज को मैं कभी स्किप नहीं करता हूं और मैं आप लोगों को भी रिकमेंड करूंगा ये एक्सरसाइज अपने रूटीन में जरूर ऐड करो। और इसके भी हम टोटल चार सेट्स करेंगे। So now moving to our fourth exercise lunges. Personally मैं ये मानता हूं कि ये one of the best finisher exercise है और एट सेम टाइम ये one of the tough exercise है क्योंकि इतने सारे कंपाउंड एक्सरसाइजेस को करने के बाद इस एक्सरसाइज को परफॉर्म करना एक बहुत ही चैलेंजिंग टास्क हो जाता है। इसीलिए इस एक्सरसाइज में हम बहुत ज़्यादा हैवी नहीं जाएंगे, इसमें हम मीडियम और लाइट वेट के साथ परफॉर्म करेंगे। इसके हम टोटल चार सेट्स का रखेंगे और लास्ट के दो सेट्स में हम ड्रॉप सेट्स रखेंगे ताकि हम एक कंप्लीट फेलियर तक जा सके। Now moving to our last exercise which activates our calf muscles. मैं जनरली काफ के लिए बहुत ज्यादा एक्सरसाइज को परफॉर्म नहीं करता हूं। इसके मैं टोटल तीन सेट्स करूंगा, लास्ट सेट्स में एक ड्रॉप सेट्स रखूंगा। सो, आप लोगों ने एक चीज नोटिस किया होगा कि मैंने इस रूटीन में कोई सा भी आइसोलेशन एक्सरसाइज नहीं रखा है लेग के लिए और उसका रीजन काफी सिंपल है।
I always focus more on compound exercise और कंपाउंड एक्सरसाइज को परफॉर्म करना हर एक लेग डे के दिन इजी नहीं है, बट इसी एक तरीके से अपने लेग में एक रैपिड ग्रोथ पा सकते हो। और मुझे मालूम है इस रूटीन को फॉलो करना बिल्कुल भी आसान नहीं है, बट अगर आप इस रूटीन को फॉलो करते हो तो मैं गारंटीड कह सकता हूँ आप अपने लेग में एक अच्छा डेवलपमेंट देखोगे। तो ये वीडियो इस सीरीज का लास्ट एपिसोड था और बाकी के दो एपिसोड आप लोग को देखना है तो मैंने अपने चैनल पे एक प्लेलिस्ट क्रिएट किया हुआ है, आप वहां पे जाके चेक कर सकते हो बाकी के दोनों सीरीज को। और इस सीरीज ने अगर आपको जेन्युइनली कुछ हेल्प किया है तो आप कुछ अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि अभी बहुत सारे ऐसे सीरीज और भी आने वाले हैं चैनल पे। And I hope you like it. That's it for this video.
ਕਿਰਪਾਨ ਰੁਪਈਏ ਵਾਲਾ ਬਣ ਬਣ ਪੈਂਦਾ।